नमस्कार, आप देख रहे हैं GOV News. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दोपहर की बड़ी खबर को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक GOV News को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर GOV News को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए।
पाकिस्तान को चार दशमलव पाँच शून्य करोड़ कोरोना वैक्सीन की सप्लाई करेगा भारत। जी हां, कोरोना वैक्सीन की कमी से जूझ रहे पाकिस्तान की तरफ भारत ने मदद का हाथ बढ़ाया है। भारत देश में बनी हुई कोरोना वैक्सीन की साढ़े चार करोड़ खुराक पाकिस्तान को देगा। पाकिस्तान को ये वैक्सीन गावी वैक्सीन समझौते के तहत दी जा रही है, जिस पर कि पाकिस्तान के साथ सितंबर 2020 में हस्ताक्षर किया गया था। गौरतलब है कि भारत पाकिस्तान के अलावा और भी कई देशों की मदद कर रहा है। मार्च के अंत तक लगभग एक दशमलव छः करोड़ कोरोना वैक्सीन की खुराक पाकिस्तान को पहुंचाई जाएगी, जबकि पूरी 45 बिलियन खुराक पाकिस्तान को जून तक मिल जाएगी। रिपोर्ट के अनुसार पड़ोसी देश पाकिस्तान को सीरम इंस्टीट्यूट की वैक्सीन कोविशील्ड दी जाएगी। किसानों के आंदोलन को लेकर राहुल गांधी का केंद्र सरकार पर तंज, ट्वीट करके ये बात कही। जी हां, कृषि कानूनों को लेकर किसानों का विरोध प्रदर्शन लगातार जारी है। राजधानी दिल्ली में किसानों ने केंद्र सरकार के खिलाफ मोर्चा संभाला हुआ है। इसके साथ ही किसानों के मसले पर सियासी बयानबाजी भी लगातार हो रही है। कांग्रेस सहित तमाम विपक्षी दलों ने किसानों के मुद्दे पर सरकार को आड़े हाथों ले रही है। इसी बीच कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने ट्वीट करते हुए केंद्र सरकार पर तंज कसा है। साथ ही उन्होंने कहा कि तीनों कानूनों को वापस लेना पड़ेगा। राहुल गांधी ने ट्वीट करते हुए लिखा कि अन्नदाता का बारिश से नाता पुराना, ना डरते ना करते मौसम का बहाना, तो क्रूर सरकार को फिर से बताना, असंभव किसानों को पीछे हटाना, कि तीनों कानूनों को पड़ेगा लौटाना। ब्रिटेन की संसद में हुई किसान आंदोलन पर चर्चा, भारत हुआ खफा, ब्रिटिश उच्चायुक्त को किया तलब। जी हां, आपको बता दें कि किसान आंदोलन को लेकर ब्रिटेन की संसद में हुई चर्चा पर भारत ने नाराजगी जताई है। भारतीय विदेश मंत्रालय ने बताया कि इस मुद्दे को लेकर विदेश सचिव ने ब्रिटिश उच्चायुक्त को तलब किया है। इस दौरान ब्रिटिश संसद में भारत में लागू किए गए कृषि सुधारों पर अनुचित और विवादास्पद चर्चा के लिए मजबूत विरोध व्यक्त किया। विदेश सचिव ने स्पष्ट किया कि ब्रिटिश सांसदों द्वारा भारत में किसानों के विरोध प्रदर्शन के मुद्दे पर चर्चा करना दूसरे लोकतांत्रिक देश की राजनीति में एक व्यापक हस्तक्षेप की तरह है। उन्होंने सलाह दी है कि ब्रिटिश सांसदों को घटनाओं को गलत तरीके से प्रस्तुत करके वोट बैंक की राजनीति करने से बचना चाहिए, विशेष रूप से एक अन्य साथी लोकतंत्र देश के साथ।
राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण ने कहा, कोरोना वैक्सीनेशन के लिए कोविन ऐप लाने की कोई योजना नहीं। जी हां, देश में कोरोना टीकाकरण का दूसरा चरण चल रहा है। 60 साल से अधिक आयु के बुजुर्गों और 45 साल से अधिक उम्र के पुरानी बीमारी के लोगों को सरकारी अस्पतालों में मुफ्त में टीके लगाए जा रहे हैं। प्राइवेट अस्पतालों में भी पैसे देकर टीके लगाए जा रहे हैं। टीकाकरण को लेकर राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण के सीईओ आर एस शर्मा ने कहा कि आम लोगों के लिए कोविन ऐप लाने की अभी कोई योजना नहीं है। कोविन ऐप का अब तक का अनुभव कैसा रहा, इस सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि पहले चरण में लाभार्थियों के आंकड़े इकट्ठा कर उसका उपयोग करके टीकाकरण आवंटित किए जा रहे हैं, लेकिन अब दूसरे चरण में इसे पूरी तरह जन केंद्रित प्लेटफॉर्म के रूप में विकसित किया गया है। नागरिक खुद रजिस्टर करें, अपॉइंटमेंट निर्धारित करें। हरियाणा में खट्टर सरकार पर मंडरा रहे हैं संकट के बादल, अविश्वास प्रस्ताव पर आज बहस, सभी पार्टियों ने अपने विधायकों को मौजूद रहने का दिया निर्देश। जी हां, नए कृषि कानूनों को लेकर घमासान मचा हुआ है। किसानों ने राजधानी दिल्ली में सरकार के खिलाफ मोर्चा खोला हुआ है। इस बीच हरियाणा की खट्टर सरकार पर संकट के बादल मंडरा रहे हैं। किसानों के आंदोलन को लेकर हरियाणा की भाजपा सरकार काफ़ी आलोचना झेल रही है। सरकार में सहयोगी जेजेपी की तरफ से लगातार अलग होने की बात उठाई जा रही है। ऐसे में आज सभी दलों में अपने विधायकों को विधानसभा में मौजूद रहने के निर्देश दिए हैं। माना जा रहा है कि सूबे की सत्ता पर काबिज खट्टर सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव ला सकती है।